ये स्योन जाग जाग अपना बल धारन कर ये पवित्र नगर ये रुशलेम अपने शोभायमान वस्तर पहन ले क्योंकि तेरे बीच खतना रहित और अशुद्ध लोग फिर कभी प्रवेश न करने पाएंगे अपने उपर से धूल जार दे हे ये रुशलेम उठकर विराजमान हो हे स्योन की बंदी पुत्री अपने गले के बंधन को खोल दे यहवा तो यो कहता है कि तुम जो सेंटमेंट बिग गए थे इसलिए अब बिना रुपया दिये छुड़ाए भी जाओगे फिर प्रभु यहवा यो भी कहता है कि मेरी प्रजाज जो पहले पहल मिस्र में परदेशी होकर रहने को गई थी और अशुरियोंक ने भी बिना कारण उन पर अत्याचार किया अब यहवा की यहवा वानी है कि मैं यहा क्या कर रहा हूँ जबकि मेरी प्रजा सेंटमेंट हर ली गई है यहवा की यह भी वानी है कि जो उस पर प्रभुता करते हैं उधम मचा रहे हैं और मेरे नाम की निंदा दिन भर लगातार होती रहती है इस कारण मेरी प्रजा मेरा नाम जान लेगी वह उस समय जान लेगी कि जो बाते कहता है वह यहवा ही है देखो मैं वही हूँ पहाड़ों पर उसके पाव क्या ही सुहावने है जो शुभसमाचार लाता है और शान्ती की बाते सुनाता है और कल्यान का शुभसंदेश, शुभसमाचार और उद्धार का संदेश देता है और सियोन से कहता है कि तेरा परमिश्वर राज्ज करता है सुन तेरे पहरुए पुकार रहे है वे एक साथ जयज़कार कर रहे है क्योंकि वे साक्षात देख रहे है कि यहोवा सियोन को लवटाएगा हे यरुशलेम के खंडःरो एक संग उमंग में आकर जैजिकार करो क्योंकि यहवा ने अपनी प्रजा को शांती दी है और यरुशलेम को छुडा लिया है यहवा ने सारी जातियों के सामने अपनी पवित्र बुजा प्रगट किया है और पृत्वी के दूर दूर के सब लोग हमारे परमेश्वर का किया हुआ उद्धार देख रहे है दूर हो दूर हो वहां से निकलाओ कोई अशुद्ध वस्तु मच्छो उसके बीच से निकलाओ हे यहवा के पात्रों के ढोने वालो अपने को शुद्ध करो क्योंकि तुमको उन उतावली से निकलना और न भागते हुए चलना पड़ेगा क्योंकि यहवा तुम्हारे आगे-ागे अगुवाई करता हुआ चलेगा और इस्रायल का परमेश्वर तुम्हारे पीछे-पीछे रक्षा करता चलेगा देखो मेरा दास बुद्धी से काम करेगा वह उचा महान और अती महत्वपुर्ण हो जाएगा जैसे बहुत से लोग तुझे देख कर चकित हुए क्योंकि उसका रूप यहां तक बिगड़ा हुआ था कि मनुश्रकासा न जान पड़ता था और उसकी सुन्दर्ता भी आदमियों किसी नरह गई थी वैसे ही वह बहुत सी जातियों को पवितर करेगा और उसको देख कर राजा शानत रहेगे क्योंकि वे ऐसी बात देखेंगे जिसका वर्नन उनके सुनने में भी नहीं आया और ऐसी बात उनकी समझ में आएगी जो उन्होंने अभी तक सुना भी न था